लेकिन इस माहौल का फाइदा उठाते हुए चाहता ये हूँ कि आप जरसा आम मुहबत के मूड में ही आ गए है आप सब के दिलों में अपने अपने महबूब के चेहरे हैं आपके जहनों में मुहबत इस वक्त सवार है तो मैं इस मौके का फाइदा उठा लूँ मेरे पास ए तेरी जुल्फ छूके आते तो कुछ और बात होती ये फसाने मुहबत बजुबाने दीगरां क्या इसे तुम अगर सुनाते तो कुछ और बात होती वैसे भी मुहबत बड़ी अजीब चीज है बच्पन में मुफ्त मिलती है जवानी में कोशिश करनी पड़ती है और अजरबात से फाइदा उठाईए और मुलाकात कीजिए देहली से हमारे बीच में तश्रीफ लाई है मौतरमा मौनिका देहलवी मैं उनसे गुदारिश करता हूँ तश्रीफ लाएं और अपने खुबसूरत कलाम के साथ इस महफिल में अपनी घजल और अपने गीत के साथ इस मुशायरे को आगे बढ़ाएं मौतरमा मौनिका देहलवी साथ करें स्वरों की देवी मा शार्दे को नमन करती हूँ मंज को प्रणाम करती हूँ आपकी पावन उपस्तती को प्रणाम करती हूँ श्रंगार की कवित्री हूँ गीत गजल महबत की बाते करती हूँ चार-चार पंक्तियों से आपसे जुड़ने का प्रयास करूंगी यदि कोई पंक्ति आपको अच्छी लगे तो समर्थन कीजिएगा मैं चार पंक्तियों से आपसे चुड़ती हूँ, सुनिएगा दिल दुखाने से डर रही हूँ मैं बस पैट जाओं नहीं, नहीं, नहीं काम हो गया लेकिन बहुत अच्छा आप लोग सुन रही हूँ मैं लफ्ज कडवे कतर रही हूँ मैं दिल दुखाने से डर रही हूँ मैं लफ्ज कडवे कतर रही हूँ मैं इश्क जब से हुआ है लोगो इश्क जब से हुआ है लोगो बात अरदु मैं कर रही हूँ मैं बात उर्दों में कर रही हूँ मैं बहुत बहुत अन्यवाद बहुत अच्छा आप लोग सुन रहे हैं मैं एक गजल पढ़ना चाहती हूँ चार पंग्धियां पढ़ना चाहती हूँ मेरे पत्रकार बंधियां बैटे होंगे न रहना सुर्खियों में तुम कभी खबरों में मत आना डुबो देगी लहर इस इश्क की लहरों में मत आना और जमाना प्यार करने वालों को जीने नहीं देता मुझे देखो महबत से मगर नजरों में मत आना बहुत बहुत धनिवाद एक गजल आपके बीश रखना चाहती हूँ जैसा कि नदीम फारुक साब बहुत अच्छा संचालन कर रहे है उन्होंने एक बात आपके बीश रखी कि उर्दू को मुसल्मानों के बीश कहा गया कि उनकी जुबान है हिंदू की जुबान नहीं है बहुत सारी बाते आपके बीश रखी बस उसी बात को जहन में रखते हुए एक गजल पढ़ना चाहती हूँ इस गजल में उर्दू और हिंदी दोनों शब्दों का शमावेस है मैं उम्मीद करती हूँ आपके दिन तक पहुँचेगा इसी उम्मीद के साथ मतला हासिर करती हूँ सुनिये गा सुनिये गा यदि प्यार में हम इतने समर्पित नहीं होते दुनिया में तेरे नाम से चरचित नहीं होते तुम साथ निभाते तो ये नाबत नहीं आती तुम साथ निभाते तो ये नाबत नहीं आती खत आपके गंगा में विसर चित नहीं होते और ये शेर पढ़ते हो सुनीगा जागी हूँ कई रात में यादों में किसी की जागी हूँ कही रात में यादों में किसी की ये गीत गजल चंद यू अर जित नहीं होते और ये शेर भी सुनीजेगा इर्शाद चोरों की तरह आते थे गलियों में हमारी आते जो खुले आम तो वरिचित नहीं होते जो खुले आम तो वरिचित नहीं होते गजल कतम तालिया बजाईए अरे वावावावावावाव बहुत अच्छा सुन रहे थे बहुत डूप के सुन रहे थे गजल और पढ़ना चाहते हूँ देखना चाहते हूँ आप किस तरीके का सुनना चाहते है लेकिन बहुत अच्छा सुना है आप लोगों ने, गजल का मतला रखती हूं, सुनिए गा, पढ़िए, भाई, ऐ मेरे जहन मेरा साथ दे चल हो जाए, क्या कहना मोनिका बाई, चल हो जाए, ऐ मेरे जहन मेरा साथ दे चल हो जाए, ऐ मेरे जहन मेरा साथ दे चल हो जाए, ऐ मेरे जहन मेरा साथ दे चल हो जाए, याद में उसकी जराइक गजल हो जाए, गजल हो जाए प्याद में उसकी जराइक गजल हो जाए गजल हो जाए शेर सुनिए गाम वो कभी पैर अगर रख दे मेरे कमरे में वो कभी पैर अगर रख दे मेरे कमरे में वो कभी पैर अगर रख दे मेरे कमरे में तो किराए कभी गर राज महल हो जाए मेहल हो जाए तो किराए कभी गर राज महल हो जाए मेहल हो जाए तालिया बजा दीजी बइदेगे आपको मुनिका बार बार कहना पड़ रहा है तालिया बजाने के लिए एक बार मैं भी कहके देखता हूं बुलजशहर के अच्छे लोगो मैं आपसे गुदारिश करता हूं कि अगर देखने से फारिग हो चुके हो तो मैं आपको याद दिलाऊं कि आपको दाद भी देनी है तो जरह सा आप अगर जरह सा ताजा बनाए रखेंगे तो ये कुछ बेहतर खित्मत आपकी करेंगी मोनिका देलवी गीत भी बहुत अच्छे पढ़ती है मैं इसे गुदारिश करता हूँ दो घजलें पढ़के देख चुकी है तो एक गीत भी पढ़के देख लीजे जो भी नतीजा निकलेगा उसी के हिसाब से बाते ते हो जाएंगे चलिए आदेश हुआ एक गीत पढ़ देती हूँ आपके बीच में पढ़ें दद्दू कितना पानी पिलाओगे इन लोगों को ने ने वो चार पंक्तिया पढ़ती हूँ गीत की भूमिका में पढ़ना चाहती हूँ के ना महबत में जरूरी है के अब ये हादसा हो ले महबत में जरूरी है के अब ये हादसा हो ले मैं थोड़ी बेवफा हो लूँ तु थोड़ा बेवफा हो ले और चलो बदनाम हो जाते हैं गलियों में महबत की चलो बदनाम हो जाते हैं गलियों में महुबत की जमाने में जरा चर्चा हमारा आपका हो ले गीत पढ़ना चाहती हूँ आप वावा तो अच्छी करते हैं लेकिन मैं हिंदी मंच की कवीत्री हूँ जब तक जोड़दार तालियों की गड़गडा हट कानों तक नहीं पहुँशती ऐसा लगता है कि आप सुनने के बूर में नहीं है बहुत बहुत धन्यवाद बहुत अच्छा आप लोग सुनें एक छोटा सा दो मिनट का गीत पढ़ना चाहती हूँ और उम्मीद करती हूँ कि मुझे वही प्यार मिलेगा जिस प्यार की उम्मीद से मैं यहां तक आई हूँ मैं पढ़ती हो सुनिये गाँ देखे आधर निया जो भी बात करें मैं देख रही हूँ इदर कुछ लोग बात करें तो बस इतना ही कहना चाहूंगी, बताओ क्यूं बला पैदा ये तुम हालात करते हो, हमारे साथ ही ऐसा या सब के साथ करते हो, और तुम्हारे ही लिए आये हैं फिर ये बेरुखी कैसी, इधर कविता मैं पढ़ती हूँ, उधर तुम बात करते हो, थोड़ा सा आप लोगों का मन चाहूंगी, कल पड़सो तरसो आप बात चीत करते रहिएगा, आज मुझे सुन लीजिए, पांच मिनट के लिए, सुनिएगा, फुरिसत हो सितारों की, बारात में आ जाओ, तुम चांद देखना है, तो रात में आ जाओ, तुम चांद देखना है, तो रात में आ जाओ, कितने ही बादले चले गए पुकार कर अब के भी सावन गुजार दिया तनिहा कितने ही बादले चले गए पुकार कर अब के भी सावन गुजार दिया तनिहा 16, 17, 18, 3 साल यार मैंने तेरे बिन यौवन गुजार दिया तनिहा तेरे बिन यौवन गुजार दिया तनहा तुमको है कसम अब की बरसात में आ जाओ तुमको है कसम अब की बरसात में आ जाओ तुम चांद देखना है तो रात में आ जाओ और ये बन भी सुनिएगा एक सच्छा बन आपके भीज रखती हो सुनिएगा लेला माजनू ओ शेरिफर हाद मार कर मरता नहीं है प्रेम आप जान लीजिए फिर भी जीवित है महबत दिलों में आज जिद अपनी ये छोड़ हार मान लीजिए जिद अपनी ये छोड़ हार मान लीजिए दुनियाँ वालो अब तो आउकात में आजाओ तुम्हे चांद देखना है तो रात में आजाओ और इस गीत कान ते मन पढ़ना चाहती हूँ और आपसे विदाई की ताली मागती हूँ पढ़ते हूँ सुए रहा एक बार रूप मेरा देख लिया तुमने तो खाब में भी मेरा चहरा नजर आएगा बंद कर लूँगी तुमें पलकों में उलजाके बांध लूँगी जुलफों में सुलज न पाएगा बांध लूँगी जुलफों में सुलज न पाएगा बाहों में भर लूँगी बस हात में आ जाओ बाहों में भर लूँगी बस हाथ में आ जाओ